हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रोफेसर वी Vijay Kulkarni. आज हम देखने वाले हैं कि SFD और BMD जिन बच्चों का strength of material subject backlog है तो उन बच्चों के लिए हम SFD BMD का चैप्टर फिर से स्टडी करने वाले हैं। तो SFD और BMD में सबसे मेन होता है कि simply supported beam, cantilever beam, इनके प्रॉब्लम आपको सॉल्व करते आने चाहिए। अगर आपको यही चैप्टर अच्छे से समझ में आ गया तो यही चैप्टर आपका पासिंग अच्छे से कवर कर देता है। तो अभी से आज से हम SFD और BMD के वीडियोस डालेंगे, प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करना है वो भी देखेंगे, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि मैं आपको इसके मोस्ट आईएमपी क्वेश्चंस दूंगा कि उतने ही क्वेश्चन आपको करना है कि आप आपका सम निकल सकता है उसके से। Okay, so without wasting a time let's start our video. लेकिन उससे पहले हमेशा जो बोलता हूँ वो आज भी बोलूंगा आपको कि लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, और सारे बच्चों तक ये वीडियो पहुंचाने, पहुंचा दीजिए कि जिससे उनका SOM जो बैकलॉग लगा है वो अच्छे से निकल पाए। So let's start our video with SFD और BMD. एक प्रॉब्लम ले लेते हैं हम पहले। सी, ये वाला प्रॉब्लम है SFD और BMD का। तो इसके अंदर simply supported beam having a span seven metre, seven metre, four metre length from left, uh, left hand support and, uh, point load of 5 kilonewton at from right hand support. तो ये प्रॉब्लम है। तो इस प्रॉब्लम को अभी हम एग्जीक्यूट करते हैं। तो प्रॉब्लम को एग्जीक्यूट कैसे करेंगे, तो ये वाला जो प्रॉब्लम है सबसे पहले हमने डायग्राम इसका ड्रॉ कर लिया है। तो डायग्राम में देखो क्या है, सिंपली सपोर्टेड है, तो Simply supported Beam यहाँ पे ड्रॉ करना है। और प्रॉब्लम के अंदर, बीम में पहले 3 मीटर से लेफ्ट हैंड साइड से 3 मीटर तक यूडीएल था, तो यूडीएल हमने ड्रॉ किया, यूडीएल का वैल्यू दिया था 2 किलो न्यूटन पर मीटर। उसके बाद एक पॉइंट लोड दिया है 3 किलो न्यूटन का at a distance of 3 metre from the left support, और दूसरा जो पॉइंट लोड है 5 किलोमीटर, किलो न्यूटन का at a distance of 2 metre from right support. तो इस हिसाब से हमने ये डायग्राम बना लिया। तो डायग्राम बनाने का ये अपना पहला पार्ट होता है, पहला स्टेप होता है कि हमको डायग्राम बनाने आते चाहिए। बाद में आएगा step number first. Step number first में क्या है कि आपको अननोन वैल्यूज फाइंड आउट करने। तो पूरे डायग्राम में देखिए अननोन वैल्यूज क्या है, जो दो वैल्यूज हमने यहाँ पे देख, देख रहे हैं, पहला वैल्यू है आर ए और दूसरा वैल्यू है आर बी। तो ये दोनों वैल्यूज हमको फाइंड आउट करने रहते। तो वो कैसे करेंगे, सबसे पहला वाला रिएक्शन हम लेंगे, वो होता है समेशन एफ ऑफ वाई, इसको बोलते हैं इक्विलिब्रियम कंडीशन।
<clears throat> Summation F of Y is equal to zero, इसका मतलब होता है वाई एक्सिस के ऊपर जितने भी फोर्सेस है उनका सबका समेशन जीरो आना चाहिए। तो वाई एक्सिस के ऊपर मतलब क्या, जो वर्टिकल फोर्सेस है उन सारों का समेशन जीरो आना चाहिए, ठीक है। तो वर्टिकल फोर्सेस देखिए कौन से कौन से हैं, आर ए, और इसके अंदर क्या होता है कि ऊपर जाने वाला फोर्स पॉजिटिव लेना है, नीचे आने वाला फोर्स निगेटिव लेना है। तो आर ए ऊपर जा रहा है, आर बी ऊपर जाना है, इन दोनों को पॉजिटिव लीजिए। नीचे कौन कौन आ रहा है देखिए, माइनस थ्री नीचे आ रहा है, फाइव माइनस नीचे आ रहा है, तो इन दोनों को माइनस लेना है, माइनस थ्री और माइनस फाइव लेना है। और इसके साथ अभी ये जो यूडीएल है, तो यूडीएल को हम एज it is कभी भी अकाउंट के लिए नहीं लेते, तो यूडीएल का कन्वर्जन हमको पॉइंट लोड में करना पड़ेगा। वो कैसे करेंगे, यूडीएल का जो वैल्यू दिया था हमको टू किलो न्यूटन का वैल्यू दिया था यूडीएल का, टू इंटू जितने डिस्टेंस पे यूडीएल है थ्री, उसको मल्टीप्लाई कीजिए, टू इंटू थ्री कितना हुआ, सिक्स हुआ। तो ये कहाँ पे एक्ट कहाँ पे करता है, जितना स्पैन के ऊपर यूडीएल है उसके सेंटर पे एक्ट करता है। मतलब थ्री मीटर था, थ्री के हाफ वन पॉइंट फाइव मीटर पे ये एक्ट करेगा, ठीक है। तो ऐसे तीन फोर्सेस है, तो तीनों नीचे जा रही थी, तीनों की वैल्यू माइनस ली, और जो माइनस वैल्यू थी, माइनस वैल्यू हमने क्या कि इज इक्वल टू साइन के इस साइड में भेज दिया तो वो प्लस हो गई। सो प्लस सिक्स प्लस थ्री और प्लस फाइव, तो इन तीनों का समेशन हो गया फोर्टीन। तो अभी क्या करना है सेकंड स्टेप में, हमको मोमेंट लेना है। मोमेंट क्यों लेंगे हम, मोमेंट जब लेंगे तो मोमेंट की वजह से क्या होता है कि एक फोर्स जीरो हो जाता है और दूसरे फोर्स का वैल्यू मिलता है। <clears throat> तो यहाँ पे देखो हमने ए पॉइंट को मोमेंट लिया, ए पॉइंट को जैसे मोमेंट लेते, मोमेंट का मतलब होता है उस पॉइंट के दोनों साइड में जितने भी फोर्सेस है उनको सबको आपको गोल घुमाना है। तो गोल घुमाना मतलब कैसे, एक तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन, एक तो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन, ये दोनों ही डायरेक्शन से आपको उनको गोल घुमाना है। तो देखो, तो अब सबसे पहले हम आर ए को गोल घुमाएँगे। अगर आर ए कहाँ से गो, गोल घूमेगा, आर ए सेंटर से गोल घूमेगा, तो आर ए को डिस्टेंस में मल्टीप्लाई कर पाएँगे क्या? नहीं, डिस्टेंस डायरेक्टली जीरो है आर ए का, इसीलिए आर ए इंटू जीरो हमने किया। बाद में ये सिक्स देखिए, सिक्स ए के अगेंस्ट कैसे घूमेगा, सिक्स घूमेगा क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, तो सिक्स को हमने पॉजिटिव प्लस दिया, सिक्स इंटू सेंटर तक का डिस्टेंस, तो सिक्स इंटू सेंटर तक का डिस्टेंस कितना हुआ वन पॉइंट फाइव, तो वन पॉइंट फाइव मल्टीप्लाई किया। दूसरा वाला जो फोर्स है वो भी क्लॉकवाइज घूम रहा है, तो प्लस थ्री, इसीलिए प्लस लिया, इंटू थ्री से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है वो भी थ्री है, सो थ्री मल्टीप्लाई बाय थ्री। बाद में आता है फाइव किलो न्यूटन, तो फाइव कैसे घूमेगा, five will also move in clockwise direction, क्योंकि सेंटर यहाँ पे है तो वो इस डायरेक्शन में घूमेगा ऐसे। ओके, तो फाइव इंटू टोटल डिस्टेंस कितना है इसका, वो भी फाइव है, तो फाइव इंटू फाइव किया। अभी आरबी देखिए, आरबी अपवर्ड डायरेक्शन में, तो आरबी अगेंस्ट ये कैसे घूमेगा, ये घूमेगा एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इसे, बराबर है। तो एंटी क्लॉकवाइज है तो माइनस लीजिए, माइनस आर बी इंटू यहाँ से आर बी सेंटर तक का डिस्टेंस मल्टीप्लाई कीजिए, तो वो डिस्टेंस है seven is equal to zero, ठीक है। तो अभी ये पूरे वैल्यू का समेशन हमने किया तो उसका समेशन मिला हमको 43, और आरबी जो था minus R B into seven is equal to side के इस साइड में भेज दिया तो वो प्लस आरबी इंटू सेवन हो गया। तो ये इन तीनों का समेशन 43 और ये 7 मल्टीप्लाई है इस साइड में तो इसको डिवाइड में भेज दिया तो 43 divided by 7, so R, RB having the value 6.14 kilo newton. Then after put this value of 6.14 into the upward relation, ऊपर का जो रिलेशन है उसमें वैल्यू डाल दीजिए, R A plus R B 6.14 is equal to 14, okay, तो 14 माइनस 6.14 तो आपको वैल्यू मिल गया 7.86। तो ये पहला वाला स्टेप हो गया कि जिसमें से हमने अननोन रिएक्शंस फाइंड आउट कर लिए आर ए और आर बी। और इसके बाद जाएँगे हम एस एफ डी और बी एम डी की तरफ। <clears throat> अपना ये, अ, डायग्राम हो गया, अभी एस एफ डी देखते हैं। तो एस एफ डी में देखिए शियर फोर्स वैल्यूज, तो शियर फोर्स वैल्यूज में सबसे पहले हमने पॉइंट लिया ए, सी, डी और बी, ये चार पॉइंट थे। तो सबसे पहला वाला पॉइंट लीजिए ए। तो ए पॉइंट के लेफ्ट साइड में कोई कुछ है क्या? नहीं है, तो जीरो लिख दीजिए। तो ए पॉइंट के राइट साइड में मतलब हमको आर ए का वैल्यू कंसिडर करना है and that value is 7.86। V R A का मीनिंग होता है value right of A, V L A का मतलब वैल्यू लेफ्ट ऑफ ए, ठीक है। तो वी आर ए के लिए वैल्यू मिला हमको 7.86। Now second point C, तो सी के लेफ्ट साइड में, सी के लेफ्ट साइड में कौन से कौन से फोर्स है, 7.86 एंड नीचे आने वाला माइनस सिक्स। तो यहाँ पे सेवन सी के लिए वैल्यू क्या मिला हमको, सी के लेफ्ट में वैल्यू मिला 1.86। अभी सी के राइट में वैल्यू लेंगे तो सी के राइट में वैल्यू क्या आ जाएगा, 1.86 और minus three, so minus one point one four is the value for the C right side. फिर अभी आएगा डी का लेफ्ट साइड, डी के लेफ्ट साइड में देखो जो वैल्यू सी के राइट में आया था वो value minus one point one four, क्योंकि इसके अंदर कुछ भी ऐड नहीं हो रहा है, बराबर है, इस पेन के अंदर। बाद में जब डी के राइट साइड में अब हम जाएँगे तो उसके अंदर क्या होगा, ये वाला जो 5 है ये 5 उसके साथ ऐड हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो वाई के सॉरी डी के राइट साइड में V R D minus one point one four minus five, the value minus six point one four. बाद में आएगा लास्ट वाला point B point, value left of B, तो value left of B minus six point one four और वैल्यू राइट ऑफ बी कितना आएगा, minus six point one four plus R B का वैल्यू सिक्स पॉइंट वन फोर आ जाएगा। तो हर एक पॉइंट का लेफ्ट साइड और राइट साइड दोनों एनालिसिस करने, दोनों का वैल्यूज का समेशन आपको करना होता है, ऐसे सारे पॉइंट का करना रहता है। ये हो गया अपना शियर फोर्स वैल्यूज। अभी देखते हैं बेंडिंग मोमेंट कैसे आता है। तो Simply Supported Beam में बेंडिंग मोमेंट के लिए एक रूल है। वो क्या रूल है? पहला और आखिरी वैल्यू जीरो आना चाहिए। ओके, पहला पॉइंट और आखिरी का पॉइंट, इन दोनों का वैल्यू क्या चाहिए? जीरो चाहिए। ओके, तो लिख दिया मैंने zero. Moment at point A is zero, moment at point B is zero. ठीक है, अब बचे कौन? दो ही पॉइंट बचे, सी और डी। तो अभी सी पॉइंट के लिए हमको वैल्यू लेना है, तो सी पॉइंट के लिए कौन से वैल्यू लेते हैं? अभी क्या हुआ देखो, C is the centre point है, सी हमारा सेंटर पॉइंट हुआ है। तो इसमें रूल क्या है कि पहले पॉइंट को लेफ्ट साइड से काउंट कीजिए, दूसरे पॉइंट को राइट साइड से काउंट कीजिए। तो अभी देखो पहला वाला जो पॉइंट है सी, एक्चुअली नजदीक वाला कॉर्नर देखना चाहिए यहाँ पे, तो नजदीक वाला जो कॉर्नर होता है वहां से देखते हैं। तो सी का पास वाला कॉर्नर कौन सा है? सी का पास वाला कॉर्नर है ए साइड से। तो सी के लेफ्ट साइड में अगर हमने देखा तो आर ए जो है बीम के ऊपर से घूमेगा, तो यहाँ पे क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज नहीं करना है, बीम के ऊपर से अगर कोई घूमता है तो उसको पॉजिटिव लीजिए। देखो यहाँ पे लिया है seven point eight six into three, तो इंटू थ्री यानी क्या, सेवन पॉइंट एट सिक्स से लेके सी पॉइंट तक का जो डिस्टेंस है वो हमने मल्टीप्लाई किया, बराबर है। और सी के लेफ्ट साइड में ही यहाँ पे एक सिक्स है, तो सिक्स कैसे है, वो बीम के नीचे से घूम रहा है सिक्स, तो बीम के नीचे से घूम रहा है इसीलिए उसको minus six into one point five this distance. तो यहाँ पे देखो minus six into one point five minus में, तो सी का वैल्यू मिल गया fourteen point fifty eight kilo newton into metre चाहिए यहाँ पे, मोमेंट है इसलिए हमने इंटू डिस्टेंस किया तो इंटू मीटर आएगा ही आएगा। बाद में आता है डी पॉइंट, तो पहले पॉइंट को लेफ्ट साइड से गिनिए, दूसरे पॉइंट को राइट साइड से गिनिए, तो डी को राइट साइड से गिनेंगे आप। तो राइट साइड में देखो क्या है, आरबी है। आरबी का वैल्यू था हमारा सिक्स पॉइंट वन फोर। मैंने क्या बताया अभी कि बीम के ऊपर से अगर घूमता है तो उसको पॉजिटिव लेना है, पॉजिटिव लिया six point one four into two, तो इंटू टू यानी क्या, आरबी का डिस्टेंस डी पॉइंट तक, इसका डिस्टेंस डी पॉइंट तक जो है उतना हमने मल्टीप्लाई किया। तो इसके अलावा और कोई फोर्स नहीं है, बस उतना ही फोर्स है, तो उसका वैल्यू मिल गया हमको ट्वेल्व पॉइंट ट्वेंटी एट और आखिरी का पॉइंट जीरो। ओके, तो ये हो गया बीएमडी का वैल्यू। तो अभी वैल्यूज आप ध्यान में ध्यान में रख लीजिए, इसका डायग्राम हमको बनाना है। <clears throat> तो सबसे पहले देखो ए का वैल्यू था पहला जीरो, दूसरा वैल्यू था सेवन पॉइंट एट सिक्स, मतलब आर ए का वैल्यू। सी के दो वैल्यूज थे one point eight six, one minus one point one four, D के दो वैल्यूज है minus one point one four, six point one four और बी का एक ही वैल्यू है। तो अभी हम डायग्राम देखते हैं, इसके डायग्राम कैसा आएगा।
तो ये वाला पहला वाला डायग्राम देखो, तीनों भी डायग्राम हमको एक के नीचे एक ही हमको ड्रॉ करने हैं, तभी हमको मार्क्स मिलेंगे, अदरवाइज मार्क्स नहीं मिलेंगे। इसका डिफ्लेक्शन ये है, इसका डिफ्लेक्शन ये है, ठीक है। तो अभी ये वाला जो डायग्राम हमने ड्रॉ किया, तो सबसे पहले देखो इसके बराबर ए पॉइंट के नीचे ए पॉइंट, सी के नीचे सी, डी के नीचे डी और बी के नीचे बी लेना चाहिए। तो ए को पहला वैल्यू, वैल्यू था जीरो, तो जीरो से स्टार्ट किया। ए को दूसरा वैल्यू था क्या, plus seven point eight six, plus seven point eight six तक आ गए। सी के लिए दो वैल्यूज थे, एक वैल्यू क्या था सी का minus one point eight six, दूसरा वैल्यू क्या था minus one point one four. तो अगर स्पैन के अंदर यूडीएल है तो दोनों पॉइंट ज्वाइन कैसे करना है आपको, इंक्लाइन लाइन से ज्वाइन करना है। एक एरो नीचे आ रहा है तो हंड्रेड परसेंट एक लाइन आपको नीचे ही जाएगा और दोनों वैल्यूज पता है सी का। तो डी के भी दो वैल्यूज मिले थे हमको। डी का पहला वैल्यू क्या मिला था, minus one point one four था, और दूसरा वैल्यू क्या था, minus six point one four था। तो सी डी के ऊपर यूडीएल नहीं है तो हमने स्ट्रेट लाइन से इसको ज्वाइन कर दिया। एक एरो नीचे आ रहा है तो यहाँ से हंड्रेड परसेंट एक लाइन नीचे आया minus six point one four, और यहाँ से डी का जो वैल्यू था सिक्स पॉइंट वन फोर ही मिला था हमको, minus six point one four पहला वैल्यू डी का minus six point one four था और दूसरा जो वैल्यू था वो जीरो था। तो यहाँ से बराबर जीरो तक हमें डायग्राम लेके आए। तो ये हो गया अपना एस एफ डी। और बी एम डी में क्या था, पहला वैल्यू जीरो, लास्ट वाला वैल्यू जीरो, और उसके अंदर सी का वैल्यू फोर्टीन पॉइंट फिफ्टी एट निकाला था और डी का वैल्यू ट्वेल्व पॉइंट ट्वेंटी एट निकाला था। तो देखो यूडीएल है तो इंक्लाइन लाइन, इंक्लाइन लाइन आया है तो इस पे इसका डिफ्लेक्शन जो है बीएमडी का वो कर्व में दिख-, दिखाते हैं। सीडी में देखो स्ट्रेट लाइन है तो यहाँ पे इंक्लाइन लाइन आएगा। आपको यहाँ पे कर्व दिख रहा है लेकिन ये इंक्लाइन लाइन आना है। ओके, यहाँ पे भी स्ट्रेट लाइन है तो यहाँ पे भी एक इंक्लाइन लाइन आएगा। तो ये हो गया अपना एसएफडी और बीएमडी। तो ऐसे ही हर एक प्रॉब्लम का, मतलब कैंटिलीवर का है, ओवरहैंगिंग का है, थ्योरेटिकल प्रॉब्लम है, तो इसके मेन मेन प्रॉब्लम मैं आपके लिए लेकर आऊंगा उसका सॉल्यूशन। आप इसका प्रैक्टिस कीजिए। तो प्रैक्टिस के लिए मैं आपको देखो यहाँ पे दो प्रॉब्लम्स देता हूँ, तो ये दो प्रॉब्लम आप प्रैक्टिस के तौर पे इसको सॉल्व कीजिए, मुझे भेजिए। इसका कुछ डाउट है तो वो पूछिए, और SOM के थर्टी क्वेश्चंस के लिए रेडी हो जाइए। इतने ही थर्टी क्वेश्चंस आपको करने हैं, उतना भी करेंगे तो आप पास हो जाएंगे। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और सब बच्चों तक ये वीडियोस पहुंचा दीजिए। Thank you very much guys for watching.